आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर हुई चर्चा का जवाब दिया। श्री मोदी ने कहा कि मौजूदा सरकार ने तेज गति से काम किया है। इसका परिणाम है कि देश की जनता ने इसे देखा और देखने के बाद उसी तेज गति से आगे बढ़ने के लिए हमें फिर से सेवा का मौका दिया। श्री मोदी ने कहा कि हम आने वाले दिनों में सवा लाख करोड़ की अधोसंरचना योजना लेकर आगे बढ़ रहे हैं। अधोसंरचना में विकास से अर्थव्यवस्था और रोजगार को बढ़ावा मिलेगा। चीन में फैले कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने व्यापक कदम उठाए हैं। सरकार ने संबंधित विभागों को निर्देश दिए हैं कि होटलों और हवाई अड्डों पर अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की पहचान करके उनसे उनके आने जाने और रुकने की पूरी जानकारी अनिवार्य रूप से हासिल की जाए। सांची और बांधवगढ़ सहित राज्य के प्रमुख पर्यटन स्थलों पर चिकित्सा आउट पोस्ट स्थापित किए गए हैं, जहाँ पर्यटकों को कोरोना वायरस से बचाव के बारे में बताया जा रहा है। इसके अलावा राज्य सरकार ने आम जनता को कोरोना वायरस के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए एक नियंत्रण कक्ष स्थापित किया है। नियंत्रण कक्ष के टोल फ्री नंबर 104 के माध्यम से कोई भी व्यक्ति इस वायरस के बारे में अपनी किसी भी शंका का समाधान कर सकता है। अनूपपुर में भी चीन से लौटी एक छात्रा के सैंपल डॉक्टरों ने जाँच के लिए पुणे भेजे हैं। यहाँ के जिला अस्पताल में पाँच बिस्तरों का आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है, जहाँ चीन से लौटे लोगों को चौदह दिन की निगरानी में रखा गया है। धार जिले के मनावर थाना क्षेत्र में कल भीड़ द्वारा की गई मारपीट के मामले में मुख्यमंत्री कमलनाथ के निर्देश के बाद पुलिस ने आज पाँच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि इस मामले में अपर महानिदेशक विवेक शर्मा ने मनावर टीआई समेत पाँच पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया है। गौरतलब है कि उज्जैन के छह लोगों पर कल भीड़ ने हमला कर दिया था, जिसमें एक की मौत हो गई और पाँच लोग घायल हो गए थे। घायलों को इंदौर में भर्ती कराया गया है। स्वास्थ्य मंत्री तुलसीराम सिलावट आज अस्पताल में घायलों से मिलने भी पहुँचे। वहीं राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता गोपाल भार्गव ने विधानसभा के आगामी बजट सत्र में इस घटना को प्रमुखता से उठाकर सरकार से इस मामले में जवाब मांगेंगे। श्योपुर जिले के लिए एक अच्छी खबर है। यहाँ लिंगानुपात में काफी सुधार हुआ है। लगातार बेटियों की घटती संख्या शासन प्रशासन के लिए चिंता का सबब बन गई थी, लेकिन अब शासन की योजनाओं की जागरूकता के बाद यहाँ लड़कियों की संख्या बढ़ रही है। पेश है हमारे संवाददाता अश्विनी बालोदिया की एक रिपोर्ट।
प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात के लिए पहचाने जाने वाले चंबल संभाग के श्योपुर जिले के लोगों को बेटियों के प्रति सोच में बदलाव आया है। ये जिले के लिए लोगों की बेटियों के प्रति सकारात्मक सोच का ही परिणाम है कि जिले में लिंगानुपात में सुधार हुआ है। बेटियों के जन्म का लिंगानुपात नौ सौ उनतालीस से बढ़कर नौ सौ इकसठ पर पहुँच गया है। जिले का बालिका जन्म का लिंगानुपात 2011 में आठ सौ संतानवे था। इसके बाद लिंगानुपात में उतार चढ़ाव बना रहा, लेकिन अब शासन की योजनाओं सहित कड़े कानून के बीच जिले में बेटियों के प्रति जागरूकता आई है। बेटियों के प्रति लोगों की सोच में आया बदलाव जिले के लिए सुखद बदलाव है।
प्रदेश में हवाओं का रुख बदलने से ठंड बढ़ गई है। राजधानी भोपाल में भी आज सुबह से आसमान में हल्के बादल छाए हुए हैं। बादलों के बीच सूरज की लुका छिपी जारी है। आगामी 24 घंटों में रीवा और शहडोल संभाग के जिलों तथा जबलपुर, दमोह और छतरपुर में हल्का कोहरा छाने की संभावना है। सर्दी का एक और दौर कल से शुरू होने की संभावना है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। कवि प्रदीप की आज जयंती के मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्रद्धांजलि दी है। प्रसिद्ध पार्श्व गायिका सुमन कल्याणपुर को वर्ष 2017 और संगीत निर्देशक कुलदीप सिंह को वर्ष 2018 के लिए आज इंदौर में लता मंगेशकर सम्मान से अलंकृत किया जाएगा। देवास में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और कौशल विकास संचालनालय द्वारा वित्तीय साक्षरता सप्ताह मनाया जा रहा है। प्रदेश में आठ फरवरी को नेशनल लोक अदालत आयोजित की जाएगी। शिवपुरी में भी इस दौरान लंबित प्रकरणों का निराकरण किया जाएगा। उमरिया में आज राज्य स्तरीय अधिकारी कर्मचारी टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता का शुभारंभ अमर शहीद स्टेडियम में होगा। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।